नमस्कार मित्रों, मैं Dr.K.D. Srivastav होम्योपैथी के चमत्कार में आपका तहे दिल से स्वागत, वंदन एवं अभिनंदन करता हूं। मित्रों, जैसा कि आप लोग जानते हैं कि मेरे माध्यम से हर मंगलवार को हाथी मत्था मंदिर, जो कि सीतापुर रोड पर स्थित है, वहां पर एक निःशुल्क कैंप का आयोजन किया जाता है और यह कैंप हर मंगलवार को निःशुल्क मानव समाज के कल्याण के लिए लगाया जाता है, जहां पर हर इंसान आसानी से अपनी गहन से गहन गंभीर चिकित्सा का सहजता से इलाज करवा सकता है। मित्रों, मैं इस मुहिम में सबसे पहला जो है धन्यवाद कहना चाहूँगा जगत पिता जो कि होम्योपैथी के हैं, श्री हनीमैन सर का, जिन्होंने इस पैथी को हम लोगों के लिए प्रेरित किया। दूसरा धन्यवाद देना चाहूँगा हमारे भारतीय सिनेमा जगत के सुपरस्टार श्री सलमान खान सर का, जो कि बीइंग ह्यूमन नामक संस्था के संचालक हैं और उनसे मैं प्रेरित होकर के इस कैंप का और इस प्रकार के समाज कल्याण के कार्य को करता हूँ। इसलिए मैं इनका तहे दिल से कोट कोट धन्यवाद एवं नमन करता हूँ। मित्रों, आज की समस्या एक बहुत बड़ी समस्या और गहन समस्या है, जिससे देखा जाए तो हर एक घर में कोई ना कोई इस बीमारी से अवश्य ही पीड़ित है और एक ऐसी ये बीमारी है जिसमें सामाजिक प्रतिष्ठा का बहुत बड़ा जो है प्रभाव पड़ता है और लोग अपने आप को शादी विवाह पार्टी या घर, कॉलेज या बाहर कहीं भी जाते हैं तो अपने आप को लेकर के थोड़ा सा ज़रूर जो है चिंतित होते हैं कि मेरी समाज में क्या स्थिति बनेगी। मित्रों, आज का समस्या बहुत ही गहन समस्या पे मैं बात करने जा रहा हूँ। आज का टॉपिक है HAIR FALL, बालों का तेज़ी से झड़ना, टूटना, दो मुँहे बाल का होना और बालों का सफ़ेद होना। यदि किसी को इस तरीके की समस्या है तो आज का वीडियो उनके लिए बहुत ही उपयोगी साबित होने वाला है। एक प्रकार से रामबाण के तरीके से उनका मदद करेगा। मित्रों, आपसे करबद्ध निवेदन है कि ये जो वीडियो है एक जानकारी मात्र हेतु है, जिससे आपकी जानकारी और आपकी रुचि इस दवा के प्रति बढ़े। मित्रों, आपसे निवेदन है कि मेरे द्वारा बताई गई किसी भी मेडिसिन का प्रयोग स्वयं से ना करें। आप इन दवाइयों का प्रयोग यदि करना चाहते हैं तो सिर्फ और सिर्फ किसी रजिस्टर्ड होम्योपैथी के प्रैक्टिशनर के माध्यम से ही आप इन दवाइयों का प्रयोग करें। आइए मित्रों, बात करते हैं। कुछ ऐसे लोग होते हैं कि जिनके बाल अचानक सफ़ेद होना शुरू हो गए, देखते देखते उनके बाल सफ़ेद होने लगे।
बाल सफ़ेद होने के साथ साथ में उनके अंदर एक चिड़चिड़ापन सा जो है उत्पन्न होना शुरू हो गया। या यूँ कह लें कि चिड़चिड़ापन जब उत्पन्न हुआ या उनकी एंजाइटी या डिप्रेशन जब उत्पन्न हुआ तो उसके कुछ ही समय बाद में उनके बाल सफ़ेद होना शुरू हो गया। तो मित्रों, शुरुआती तौर पे बालों के सफ़ेद होने की सर्वोत्तम दवा है लाइकोपोडियम। मित्रों, यदि व्यक्ति थोड़ा अपनी बातों को फिलासफी स्तर पे जो है अगर जो व्यक्त करता हो, बातों को वह जो है शायराना अंदाज में व्यक्त करता हो, बढ़ा चढ़ा करके व्यक्त करता हो, सामाजिक रूप से बहुत ही आसानी से घुल मिल जाता हो, एक दूसरे से कब वह जो है उसका मित्र बन गया है उसे खुद नहीं पता होता है, तो ऐसे मरीजों के लिए लाइकोपोडियम बहुत अच्छी दवा है। यदि इनका प्रयोग करते हैं तो उनके बाल अवश्य ही सफ़ेद से काले में आसानी से परिवर्तित हो जाएंगे। मित्रों, लाइकोपोडियम का पेशेंट जो होता है वो फिलासफर तरीके का होता है। और दूसरी चीज़ ये देखें तो गिफ्ट लेना और देना दोनों उसे बड़ा पसंद होता है। तो ऐसे मरीजों के लिए लाइकोपोडियम बहुत अच्छी दवा है। लाइकोपोडियम का पेशेंट खाने के प्रति बहुत ही जुझारू होता है। वह भोजन को बड़े ही चाव से खाना पसंद करता है, लेकिन कुछ ही बार, कुछ ही देर में या थोड़ा सा भोजन करने के बाद में वह आसानी से संतुष्ट हो जाता है। तो ऐसे मरीजों के लिए लाइकोपोडियम बहुत अच्छी दवा है। लाइकोपोडियम का पेशेंट चटपटे भोजन का बहुत ही शौकीन होता है। तो ऐसे मरीजों के लिए, ऐसे समस्याओं के लिए लाइकोपोडियम बहुत ही अच्छी दवा है। <coughs> मित्रों, अगर जो देखा जाए तो कुछ ऐसे हमारी माताएं बहनें हैं जो कहती हैं कि हमारे बाल बेजान से हो रहे हैं, बालों में रूखापन, सूखापन उन्हें बहुत ज़्यादा दिख रहा है, बाल अचानक से पतले होना शुरू हो गए हैं और बाल गुच्छे में टूट रहे हैं, बंच में टूट रहे हैं, बालों में रूसी बिल्कुल भरी पड़ी हुई है और बाल उनका बहुत देरी से बढ़ रहा है, यानी बाल का ग्रोथ जो है समय के अनुसार उनका नहीं सही से हो रहा है। छोटे छोटे ही बाल रह जा रहे हैं, सालों दो साल से जो है वो देख रहे हैं लेकिन बाल नहीं बढ़ रहे हैं। अगर जो बाल बेजान हैं, दो मुँहे हैं, रूखे सूखे हैं, पतले बाल हैं, तो ऐसे पेशेंट के लिए थूजा जो है एक रामबाण औषधि है और इसका प्रयोग करेंगे तो ज़रूर ही सफ़ेद बालों से, पतले बालों से, सूखे बालों से, रूसी से उन्हें अवश्य ही निजात मिलेगा।
मित्रों, अगर जो पेशेंट को गर्मी बहुत लगती है और ठंड चीज़ों का सेवन करना उसे बहुत अच्छा लगता है, लेकिन जैसे ही वह आइसक्रीम, कोल्ड ड्रिंक या ठंडी चीज़ें खा रहे हैं, बर्फ़ ले रहे हैं और पेट में जाने के बाद में कुछ देर में वह ऑटोमेटिक उनको गर्मी महसूस होने लगती है, अर्थात उनका पेट जो है सही से उसको एडजस्ट नहीं कर पा रहा है, तो ऐसे पेशेंट के लिए अगर जो देखा जाए तो वो ये अवश्य ही कहीं ना कहीं ये भी बात कहते हैं कि मैं जो कुछ भी खाता हूँ ठंडी चीज़ें, कुछ देर बाद में मुझे वह जो है पेट में गर्म करने लगती हैं और उनका बाल जो है वह बंच में टूटता है। जब भी कंघी करते हैं तो बहुत सारा बाल कंघी में आ जाता है, देखने को मिलता है, टूटते हुए बाल देखने को मिलते हैं। और स्पेशली एक चीज़ और देखने मिलेगा कि उनके बाल जड़ से टूटते हैं और कहीं ना कहीं किसी ना किसी एरिया में मत्थे के अगर जो उनको देखा जाए तो बीच में थोड़े से जगह पे गंजापन वहाँ पे देखने को मिलता है। तो ऐसे मरीज के लिए फास्फोरस रामबाण दवा है। मित्रों, यदि किसी को Alopecia की शिकायत है, बाल जगह जगह पे जो है एकदम से गायब हो गए हैं, वहाँ पर गंजापन उनको देखने को मिलता है और ये चीज़ें बढ़ती ही जा रही हैं, तो ऐसे मरीजों के लिए फ्लोरिक एसिड रामबाण औषधि है। यदि इसका प्रयोग करते हैं तो अवश्य ही ऐसी समस्या से निजात मिलेगा। मित्रों, कभी-कभी कुछ पेशेंट ये हिस्ट्री बताते हैं कि उन्हें कोई दवा रिएक्शन कर गई थी। कोई भी दवा हो सकती है, आयुर्वेदिक, होम्योपैथिक, एलोपैथिक, कोई किसी भी तरीके की दवा रिएक्शन कर गई हो। तो अगर जो पेशेंट ये कहीं बताता है कि उसके रक्त में किसी प्रकार की अशुद्धि देखने को मिली और या वह रक्त शोधन की दवा कई बार प्रयोग कर चुका है और उसके बाद में हेयर लॉस की समस्या उनके सामने आई, तो ऐसे पेशेंट के लिए मित्रों अगर जो देखा जाए तो सरसा पेरीला बहुत बढ़िया काम करता है। यदि इस तरीके के पेशेंट के बाल सफ़ेद हो रहे हैं या गिर रहे हैं या दो मुँहे हो रहे हैं तो सरसा पेरीला बहुत अच्छी दवा साबित होगी। मित्रों, कुछ महिलाएँ, माताएं बहनें ये कंप्लेन व्यक्त करती मुझसे मेरे क्लिनिक पे कि डॉक्टर साहब, डिलीवरी के बाद में जब उनका बच्चा पैदा हुआ तो उसके कुछ दिन बाद, कुछ महीनों बाद या कुछ सालों बाद से उनके बाल झड़ने शुरू हो गए और अब बाल रुकने का नाम नहीं ले रहा है, या जगह जगह पे वहाँ पे स्पॉट देखने को मिलता है, या बाल टूटते ही जा रहे हैं, बिल्कुल बाल जो है वहाँ पे एकदम कम हो गए हैं। तो ऐसे पेशेंट के लिए अगर जो हम देखें तो लाइकोपोडियम बहुत अच्छा काम करता है। अगर जो कोई लेडीज ये कंप्लेंट करती है कि आफ्टर मीनोपाज जब उनका मासिक धर्म पूर्णतः ख़त्म हो गया तो उसके बाद में उनका जो है बालों का टूटना बहुत ज़्यादा देखने को मिल रहा है। और स्पेशली अगर जो कोई पेशेंट ये कंप्लेन करता है कि मेरे सिर्फ राइट साइड में जो है बाल सफ़ेद हो रहे हैं या बाल टूट रहे हैं, तो ऐसे पेशेंट के लिए लाइकोपोडियम बहुत अच्छा काम करता है। मित्रों, अगर जो पेशेंट ये बताते हैं कि मेरे बाल चिपचिपे से हैं, जगह जगह बाल हमारे चिपचिपे से हैं, कंघी करने के बाद में, शैम्पू करने के बाद में भी चिपचिपापन जाता नहीं है, तो ऐसे पेशेंट यदि ग्रेफाइटिस के साथ में आर्निका का प्रयोग करते हैं तो बहुत अच्छा काम करेगा। मित्रों, कुछ पेशेंट ऐसे होते हैं जो कि गोरे होते हैं रंग से, थोड़ा थुलथुले होते हैं या यूं कह लीजिए बहुत ही थुलथुले होते हैं और शरीर पे मांस का नियंत्रण अनियंत्रित रूप से हो, अर्थात यूं कह लीजिए कि पेशेंट फेरी फैटी फ्लेबी हो साफ शब्दों में, तो ऐसे पेशेंट के लिए कैलकेरिया कार्ब रामबाण के तरीके से काम करता है। यदि उनके यह चीज़ कहीं देखने को मिल रही है तो ऐसे मरीजों के लिए बालों की समस्या में रामबाण के तरीके से कैलकेरिया कार्ब काम करता है। मित्रों, कुछ मरीज ऐसे हैं कि जिनमें खुश्की, रूसी अत्यधिक अनियंत्रित तौर पे है, बाल दो मुँहे हैं, बेजान हैं, रूखे हैं और स्पेशली कहीं ना कहीं महिलाओं से संबंधित ये समस्या अगर जो हो रही है और बहुत बढ़िया काम करेगा। बाल बेजान है, रूखे हैं, बहुत ज़्यादा रूसी भरा हुआ है, बालों में नमी देखने को मिलती हो, जगह जगह पे खुजली हो रहा है और खुजलाते खुजलाते वहाँ पे ब्लड आ जाता हो, साथ साथ में बाल झड़ रहे हो, बाल टूट रहे हो, बाल सफ़ेद हो रहे हो, तो ऐसे मरीजों के लिए बिनिका माइनर बहुत अच्छी दवा है। इनका प्रयोग अगर जो करते हैं तो ये अवश्य ऐसी समस्या से उन्हें निजात मिलेगा। मरीजों के लिए मैं ये कहना चाहूँगा कि यदि आपके पास में बाल टूटने की समस्या अगर जो ज़्यादा दिनों से है तो कुछ बातों का आप विशेष ध्यान रखें। आप खाने में हरी साग सब्जियों का प्रयोग करें, मूली का प्रयोग अगर जो करते हैं हरी मिर्च के साथ में तो बहुत अच्छा जो है आपको रिस्पांस मिलेगा। दही, खटाई, नींबू, अचार ऐसी चीज़ों का परहेज करें। साथ ही आप जो है रिच फूड में ना जा करके आप स्ट्रॉन्ग फूड का प्रयोग करें।
जैसे कि चावल का प्रयोग कम करें, आप जो है रोटी का प्रयोग ज़्यादा करें, खाने में ड्राई फ्रूट्स का इस्तेमाल करें, आपको बहुत अच्छा इससे फ़ायदा मिलेगा। मित्रों, आइए अब आज का मैं अपना विशेष बात बताने जा रहा हूँ। मेरे पास यदि कोई भी मरीज़ इस तरीके का आता है तो सबसे पहले मैं उन्हें लाइकोपोडियम से शुरू करता हूँ और इसके बाद में लाइकोपोडियम के माध्यम से मुझे चमत्कारिक जो है सफलता मिलती है। इसके बाद में साइन और सिम्टम, टोटलिटी ऑफ सिम्टम्स के आधार पे मैं मरीज़ को एक बार अवश्य ही जबोरांडी का जो है प्रयोग करने के लिए अनुमति देता हूँ और आगे जो सिम्टम्स मिलते हैं उस सिम्टम्स के आधार पे ट्रीटमेंट करते हैं। तो आज का वीडियो मैं यहीं पे समाप्त करता हूँ और आपसे करबद्ध निवेदन है कि आप इन मेडिसिन का प्रयोग किसी रजिस्टर्ड होम्योपैथिक चिकित्सक के माध्यम से ही करें, स्वयं से ना करें, क्योंकि हर इंसान का सिम्टम्स, हर इंसान के मिजाज अलग-अलग होते हैं, जिनका होम्योपैथी से सीधा संबंध और सरोकार है। तो मैं आपसे एक करबद्ध निवेदन करूंगा कि यदि हमारा वीडियो आपको अच्छा लगता है तो इसको लाइक, कमेंट, शेयर ज़रूर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और आपसे निवेदन है कि इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि समाज का, भारत का कल्याण हो सके। जय होम्योपैथी, जय हनीमैन, जय सलमान सर। नमस्कार।